हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे CLASS 10 की geography का फोर्थ chapter agriculture. सो ये जो सारे प्लांट्स आप देख रहे हैं ना, ये मेरी अम्मा के गार्डन के हैं और इस chapter में बहुत से प्लांट्स आपको दिखेंगे जो अम्मा के गार्डन के होंगे। So yeah let's get started. So agriculture की बात करें तो हमारी कंट्री में agriculture बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लोगों की लाइफ में, क्योंकि कंट्री में आधे से ज़्यादा लोग agriculture में ही काम करते हैं और जो लोग agriculture में काम नहीं करते हैं उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम जो खाते हैं वो सब हमें agriculture से ही मिलता है। खाने के अलावा agriculture से हमें रॉ मटीरियल्स भी मिलते हैं जो कि इंडस्ट्रीज में चाहिए होते हैं। टाइप्स ऑफ farming. farming दो तरह की होती है, एक होती है subsistence और एक होती है commercial. subsistence farming में फार्मर जो भी प्रोड्यूस करते हैं वो खुद के कंजम्पशन के लिए करते हैं, मार्केट में सेल करने के लिए नहीं करते। commercial farming में जो प्रोडक्शन होता है वो मार्केट में बेचने के लिए होता है। subsistence farming की बात करें तो ये भी दो तरह का होता है, एक होती है प्रिमिटिव subsistence farming और दूसरी होती है intensive subsistence farming. Primitive as a name suggest, इस farming में प्रिमिटिव टूल्स यूज किए जाते हैं और इस तरह की farming में जो फार्मर्स होते हैं वो रेनफॉल या नेचुरल क्लाइमेट कैसा है इन सब चीज़ों पे डिपेंडेंट रहते हैं, यानी अलग से वो प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए कुछ नहीं करते, जैसा भी नेचुरल एनवायरनमेंट है उसके हिसाब से ही प्रोड्यूस करते हैं। intensive subsistence farming में जैसा नाम से लग रहा है, intensive तरीके से केमिकल्स, इनपुट्स और इरिगेशन का यूज़ करते हैं छोटे से प्लॉट में और प्रोडक्शन करते हैं अपनी फैमिली के लिए। तो intensive कल्टीवेशन हमें उन जगह देखने को मिलती है जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और प्लॉट या लैंड का साइज बहुत छोटा होता है और उस छोटे से ही प्लॉट पे फार्मर की फैमिली डिपेंडेंट रहती है खाने के लिए। अच्छा, तो फार्म का साइज छोटा क्यों होता है? ये होता है राइट ऑफ इनहेरिटेंस की वजह से, यानी कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जब भूमि का बंटवारा होता है तो सबके हिस्से में कम कम ज़मीनें आने लगती हैं, तो जनरेशन बाय जनरेशन फार्मर का लैंड साइज कम होता रहता है। तो intensive subsistence farming में फार्मर ज़्यादा होते हैं, लैंड कम होता है, और प्रिमिटिव subsistence farming में फार्मर्स कम होते हैं, लैंड ज़्यादा होता है। अब प्रिमिटिव agriculture को थोड़ी और अच्छे से समझते हैं। इस agriculture में फार्मर ये करते हैं कि लैंड में जो भी पेड़ लगे हैं उनको काटते हैं और जो बाकी छोटे प्लांट्स या पत्तियां बची होती हैं उनको आग लगा देते हैं। ऐसा करने से लैंड क्लियर हो जाते हैं और सॉइल में न्यूट्रिएंट्स भी जाते हैं, इसलिए इस तरह की farming को स्लैश एंड बर्न agriculture भी कहते हैं। इसके बाद जब ये साफ हो जाता है तब फार्मर्स इसमें agriculture करते हैं और फिर जैसे जैसे इसमें प्रोडक्शन होता रहता है प्रोडक्टिविटी कम होने लगती है और लैंड की फर्टिलिटी कम होने लगती है। अब क्या करता है फार्मर कि उस लैंड को छोड़ देते हैं और वापस से दूसरी जगह जाता है और वहाँ पे फिर वापस से वही पेड़ काटते हैं और जो पत्तियां हैं उनको आग लगा देते हैं और वहाँ पे वापस से प्रोडक्शन करना शुरू करते हैं। ऐसा करने से जो पुराना वाला लैंड है उसकी फर्टिलिटी बेटर होने लगती है और फार्मर की प्रोडक्शन भी नए वाले प्लॉट में जाके ज़्यादा हो जाती है। तो प्रिमिटिव subsistence farming को शिफ्टिंग agriculture भी कहते हैं क्योंकि यहाँ फार्मर शिफ्ट होता रहता है। देश के अलग अलग पार्ट्स में इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जैसे असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में इसको झूम कहते हैं। मणिपुर में पालमू, छत्तीसगढ़ के बस्तर डिस्ट्रिक्ट और अंडमान निकोबार आइलैंड में इसको दीपा कहते हैं। मध्य प्रदेश में बेबार या दहिया बोलते हैं। आंध्र प्रदेश में पोडू या पेंडा कहते हैं। ओडिशा में पामादाबी, कोमान या बरिंगा कहते हैं। वेस्टर्न घाट्स में कुमारी, साउथ ईस्ट राजस्थान में वालरे या वालतरे कहते हैं। हिमालय बेल्ट में खिल कहते हैं और झारखंड में कुरुवा कहते हैं। और ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन केवल भारत में ही नहीं बल्कि बाहर कंट्रीज में भी होता है, जैसे मेक्सिको और सेंट्रल अमेरिका में इसको मिल्पा कहते हैं, वेनेजुएला में कोनुको, ब्राजील में रोका, सेंट्रल अफ्रीका में मसोले, इंडोनेशिया में लदांग, वियतनाम में रे कहते हैं। चलो now let's come back to types of farming and बात करते हैं commercial farming की। इसमें फार्मर होते हैं बहुत ज़्यादा सामान प्रोड्यूस करते हैं और मोस्टली इसका एम होता है बेचने के लिए, और इसमें कई सारे इनपुट्स यूज़ करते हैं जैसे H Y V seeds, chemical fertilisers, insecticides, pesticides. तो ये सब करने की वजह से बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। commercial farming में ही आता है प्लांटेशन agriculture. प्लांटेशन agriculture में ये होता है कि एक ही क्रॉप को बड़े से एरिया में उगाया जाता है। इसको समझने के लिए हम टी का एग्जाम्पल लेते हैं। india में जो टी प्रोडक्शन होता है आसाम एंड ऑल एरियाज में, ये प्लांटेशन agriculture में आता है। तो इसमें कंपनीज बहुत सारा पैसा लगाती है और बहुत सारे लोग काम करते हैं इन टी गार्डन्स में, जो कि बहुत ही बड़े एरिया में होता है। और जो टी इंडस्ट्रीज हैं वो भी इन्हीं एरियाज में सेटअप की जाती हैं ताकि जैसे ही टी लीव्स कलेक्ट होके आए, इनका वहीं इंडस्ट्रीज में प्रोसेस कर दिया जाए और इन टी लीव्स को पैक वैक करके मार्केट में भेज दिया जाए। तो देखा जाए तो plantation is more like agriculture plus industry, तो ये commercial agriculture में आता है। इसके अलावा प्लांटेशन agriculture के और भी एग्जाम्पल है जैसे coffee, rubber, sugar cane, banana. India में जितनी डाइवर्सिटी लोगों में है उससे भी ज़्यादा डाइवर्सिटी हमारे यहाँ crops की है। तो ये जितनी अलग-अलग crops हमारे यहाँ होती है ये सब अलग-अलग सीजन्स में ग्रो होती हैं, जैसे कुछ ठंड में होती हैं, कुछ गर्मी में होती हैं, कुछ मानसून में होती हैं, यानी अलग-अलग क्रॉपिंग सीजन होते हैं। ये तीन तरह के होते हैं, kharif, rabi और zaid. kharif crops वो होती हैं जिनको पानी और धूप चाहिए होती है अच्छी, तो kharif crops को मानसून के आने के पहले बो दिया जाता है, यानी मई जून में बो दिया जाता है, और जब मानसून के जाने का टाइम होता है सितंबर अक्टूबर के महीने में, तो ये फसल काट ली जाती है। तो ये जो सारी फसल आप देख रहे हो ये सब kharif सीजन की फसल है। मेन जो kharif सीजन की फसल है वो है चावल। You know what, India में वर्ल्ड का लगभग ट्वेंटी परसेंट चावल प्रोड्यूस होता है। india सेकेंड नंबर पे है चावल की प्रोडक्शन में आफ्टर चाइना। चावल को बहुत सारा पानी चाहिए होता है, इसके अलावा इसको हाई टेम्परेचर भी चाहिए होता है। तो मोस्टली राइस का प्रोडक्शन इन एरियाज में होता है जहाँ पे सौ सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल होती है साल भर में। बाकी जहाँ कम रेनफॉल होती है जैसे ये सब एरियाज में, तो यहाँ पे इरिगेशन के थ्रू राइस की जो भी नीड्स है पानी की वो सब फुलफिल की जाती हैं। असम, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में जहाँ बहुत ही ज़्यादा बारिश होती है तो इन जगह पे चावल की तीन बार खेती की जाती है। इसको अमन, बोरो और आउस कहते हैं। बात करें रबी क्रॉप की तो ये वो क्रॉप होती है जिनको ठंड में यानी अभी के टाइम में अक्टूबर से दिसंबर के बीच में बोया जाता है और अप्रैल से जून के टाइम पे काट लिया जाता है। ये वो क्रॉप है जिनको उगाने के टाइम ठंडा मौसम चाहिए होता है और जब काटने का टाइम है तो गर्म मौसम चाहिए। रबी क्रॉप का मेन एग्जाम्पल है गेहूँ। गेहूँ को ज़्यादा रेनफॉल नहीं चाहिए होती है, बस 50 टू 75 सेंटीमीटर रेनफॉल के एरिया में इजीली हो जाता है। और आपने वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पढ़ा होगा जिसकी वजह से हमारे नॉर्दर्न पार्ट में बारिश होती है ठंड के टाइम पे। तो ये जो रबी क्रॉप है जो ठंड के टाइम पे होती है, तो ये जो crops हैं इनको पानी मिल जाता है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से। बात करें गेहूं की, जो कि एक रबी क्रॉप है, वीट दो मेन एरियाज में होता है india में, एक है गंगा सतलज प्लेन और दूसरा है डेक्कन का ये ब्लैक सॉइल रीजन। तो रबी और kharif सीजन के बीच में जो थोड़ा सा सीजन होता है उसको zaid सीजन कहते हैं। इसमें watermelon, muskmelon, cucumber, vegetables ये सब चीज़ें उगाई जाती हैं। तो ये तो हमने कुछ ही crops की बात की, अभी हम इन सब के बारे में भी जानेंगे। मिलेट्स, मिलेट्स यानी मोटा अनाज। तो नाम है इसका मोटा अनाज, बट अगर आप इसको खाते हो तो आप मोटे नहीं बल्कि एकदम फिट हो जाओगे। इसमें आते हैं ज्वार, बाजरा, रागी और भी कई सारे होते हैं मिलेट्स। तो हम इन्हीं तीनों के बारे में बात करते हैं। ये तीनों kharif क्रॉप है, यानी कि ये गर्मी के टाइम पे होती है। ज्वार होता है मेनली महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश में। बाजरा सैंडी सॉइल या फिर शैलो ब्लैक सॉइल में होता है। बाजरा मेनली होता है राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा में। रागी रेड, ब्लैक, सैंडी, लोमी और शैलो ब्लैक सॉइल में होता है। ये होता है कर्नाटका, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, झारखंड और अरुणाचल प्रदेश में। मेज, मक्का, इसको क्वीन ऑफ सीरियल्स कहते हैं और ये kharif क्रॉप है, बट इसको रबी सीजन में भी ग्रो किया जा सकता है, या दैट्स वाई इट्स क्वीन ना। इसको 21 डिग्री से 27 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए होता है और ये ओल्ड एलुवियल सॉइल में अच्छे से ग्रो करता है। और मेजर मेज प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं कर्नाटका, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। ओके, अब बात करते हैं पल्सेस की। india में सबसे ज़्यादा पल्स का प्रोडक्शन होता है और सबसे ज़्यादा कंज्यूम भी हम ही करते हैं। प्रोटीन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी के लिए और जो भी वेजिटेरियंस होते हैं जैसे कि मैं हूँ, हमें अपना मेन प्रोटीन दालों से ही मिलता है। पल्सेस की बहुत सारी वैरायटी हैं जैसे तूर, उड़द, मूंग, मसूर, मटर, चना और भी कई सारे। तूर, उड़द और मूंग जो है ये होती है kharif क्रॉप और मसूर, मटर और चना जो है ये है रबी क्रॉप। पल्सेस काफ़ी अच्छी हैं उगाने के लिए भी क्योंकि इनको ज़्यादा पानी नहीं चाहिए होता है और इनमें से अरहर को हटा दें तो ये सारी लेग्यूमिनस क्रॉप हैं, यानी कि अगर आप इनको उगाते हो तो ये जो crops हैं ये सॉइल की फर्टिलिटी इंप्रूव करती हैं, क्योंकि ये सॉइल में नाइट्रोजन फिक्स करती हैं। तो पल्सेस इसलिए बहुत अच्छी हैं। तो फार्मर्स मोस्टली ये करते हैं कि इसको ऑल्टरनेटिवली ग्रो करते हैं। तो पल्सेस मोस्टली ग्रो होती हैं मध्य प्रदेश में, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कर्नाटका में। शुगर केन, शुगर केन होता है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में। इसको हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए होता है। अगर ये उन एरियाज में होगा जहाँ पे 21 से 27 डिग्री टेम्परेचर रहेगा और 75 से 100 सेंटीमीटर रेनफॉल होगी साल भर में, तो वहाँ पे ये अच्छे से होगा। और जहाँ कम रेनफॉल होती है वहाँ पे इरिगेशन की ज़रूरत पड़ेगी। और ये कोई भी सॉइल में हो जाता है, बस इसको उगाने के लिए और काटने के लिए बहुत सारे लेबर की ज़रूरत होती है। वर्ल्ड में शुगर केन का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है ब्राज़ील में और सेकेंड नंबर पे india में। तो शुगर केन गुड़, खांडसारी और शीरा बनाने के लिए यूज होता है। शुगर केन का प्रोडक्शन होता है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, पंजाब और हरियाणा में। oilseeds, oilseeds वो सीड्स होते हैं जिनसे हमें ऑयल मिलता है। जितना भी एग्रीकल्चरल एरिया है india में, उसमें 12% एरिया में ऑयल सीड का प्रोडक्शन होता है। ऑयल सीड्स के एग्जाम्पल हैं जैसे ग्राउंडनट, मस्टर्ड, कोकोनट, तिल, soybean, castor seed, linseed, flax seed और सनफ्लावर सीड। इन सब में से ज़्यादातर का यूज़ खाना बनाने के लिए किया जाता है, बट कुछ ऑयल सीड्स का use as a raw material भी होता है, जिनको कि यूज़ करते हैं सोप में, कॉस्मेटिक्स में और ऑइंटमेंट्स में। टी, टी जैसे कि हमने देखा था कि एक प्लांटेशन क्रॉप है, टी ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में ग्रो किया जाता है। टी के लिए जो सॉइल होना चाहिए वो वेल ड्रेन्ड होना चाहिए, यानी पानी डालो और पानी जड़ों तक जाए और फिर बह जाए, यानी वो ठहरे नहीं, क्योंकि ये टी के लिए अच्छा नहीं है। जिसलिए जो टी प्लांटेशन होता है ये स्लोप में किया जाता है ताकि पानी चला जाए। इसके अलावा सॉइल फर्टिलिटी होनी चाहिए, उसमें ह्यूमस और ऑर्गेनिक मैटर भी होना चाहिए। टी के लिए चाहिए हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल। टी एक लेबर intensive इंडस्ट्री है, यानी ज्यादा लेबर की जरूरत होती है। असम, दार्जिलिंग, जल-, जलपाईगुड़ी, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, केरला, इनके अलावा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, आंध्र प्रदेश और त्रिपुरा भी टी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं। Coffee, Indian coffee world famous है उसकी क्वालिटी के लिए। india में दो तरह की कॉफ़ी की वैरायटी ग्रो की जाती हैं, एक है अरेबिका, दूसरी है रोबस्टा। और मेजर कॉफ़ी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं कर्नाटका, तमिलनाडु और केरला। हॉर्टिकल्चरल crops, india में ट्रॉपिकल और टेम्परेट फ्रूट्स दोनों ही प्रोड्यूस किए जाते हैं। महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल आम के लिए फेमस है। नागपुर और चेरापूंजी के ऑरेंजेस फेमस हैं। केरला, मिजोरम, महाराष्ट्र, तमिलनाडु के बनाना, उत्तर प्रदेश और बिहार के लीची और गुआवा, मेघालय का पाइनएप्पल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र के ग्रेप्स, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के apples, pears, apricots and walnuts बहुत ही ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। india में बहुत तरह के वेजिटेबल्स भी मिलते हैं। तो ये सब बात रही फूड की जो agriculture से मिलता है। हमें बहुत से रॉ मटेरियल्स भी मिलते हैं agriculture से, जैसे रबर। ये इक्वेटोरियल क्रॉप है जहाँ टेम्परेचर और रेनफॉल दोनों ज़्यादा होती है, इसलिए इसको 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का टेम्परेचर चाहिए होता है और 200 सेंटीमीटर रेनफॉल। बट अगर इसको सही कंडीशन मिलेगी तो ये ट्रॉपिकल या फिर सब ट्रॉपिकल एरियाज में भी ग्रो किया जा सकता है और इसको ग्रो किया जाता है Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andaman and Nicobar islands and Garo hills of Meghalaya. Fibre crops, cotton, jute, hemp और natural silk major fibre crops हैं india में। इनमें से ये तीनों तो पेड़ से मिलते हैं। सिल्क हमें मिलता है सिल्क वर्म से। जब हम सिल्क बनाते हैं सिल्क वर्म की मदद से, इसको हम सेरीकल्चर बोलते हैं। हम जानेंगे इन दोनों के बारे में। कॉटन, india को कॉटन का ओरिजिनल होम मानते हैं। हमारे यहाँ बहुत टाइम से ही कॉटन फाइबर्स का यूज़ किया जा रहा है। कॉटन ब्लैक सॉइल में बहुत अच्छे से होता है, जो कि हमें india के डेक्कन पार्ट्स में मिलता है। कॉटन एक kharif क्रॉप है, इसको धूप ज्यादा चाहिए होती है बट इरिगेशन कम चाहिए होता है। और अगर कॉटन की अच्छी फसल चाहिए तो इंश्योर करना पड़ेगा कि 210 दिनों तक ठंडी नहीं हो, तो इसको 6 से 8 महीने चाहिए होते हैं मैच्योर होने के लिए। ये जो आप पेड़ देख रहे हो ना, ये कॉटन का ही पेड़ है। तो अभी इसमें कॉटन के फ्लावर्स हैं, ये एक फ्रूट है क्योंकि इसमें होता है सीड। अभी क्योंकि ठंड हो गई है तो इसमें अभी फ्लावर ही हुआ है। मेजर कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। जूट, जूट का जो पेड़ होता है उसको काट के देन पानी में भिगोते हैं, देन उसमें से fibre निकालते हैं, जिससे बहुत सी चीजें बनाने में यूज किया जाता है, जैसे gunny bags, mats, ropes, yarn, carpet. Jute को गोल्डन fibre भी बोलते हैं। ये उन जगह होता है जहाँ वेल ड्रेन्ड सॉइल हो और इसको ग्रोथ के टाइम पे हाई टेम्परेचर चाहिए होता है। ये होता है वेस्ट बंगाल, बिहार, असम, ओडिशा और मेघालय में। Technological and institutional reforms. Agriculture India में हजारों सालों से हो रहा है, बट अभी के टाइम पे जब हमारी पॉपुलेशन इतनी तेजी से बढ़ रही है तो हमें agriculture में कुछ रिफॉर्म की जरूरत है ताकि हमारे यहाँ प्रोडक्शन ज्यादा हो प्लस फार्मर का भी फायदा हो। तो ये रिफॉर्म दो एरियाज में करना है, एक है टेक्नोलॉजिकल और दूसरा है institutional. technology का रिफॉर्म करना है, यानी अभी जो इम्प्लीमेंट्स यूज कर रहे हैं हम, जो सीड्स यूज कर रहे हैं, किस तरह पानी यूज कर रहे हैं, जैसे इरिगेशन में हाल के टाइम में काफी नए सोर्सेज आए हैं, बट अभी भी ज्यादातर फार्मर रेनफॉल पे ही डिपेंडेंट है। तो जब technology इंप्रूव होगी तो प्रोडक्शन भी बढ़ेगा। दूसरा जो रिफॉर्म है वो institutional है। इसमें ये प्रॉब्लम है कि हमारे यहाँ agriculture में ज्यादा फार्मर के पास या तो लैंड नहीं है और वो दूसरे के यहाँ काम करते हैं, या अगर लैंड है भी तो वो बहुत ही छोटा लैंड है। यानी हमारे यहाँ लैंडलेस या स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स बहुत ज्यादा हैं।
ऐसे में सिर्फ technology बेटर करने से क्या फ़ायदा, क्योंकि जो छोटे किसान हैं वो अपने छोटे से प्लॉट में क्या ही technology यूज़ कर लेंगे। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं? तो ये प्रॉब्लम अभी की नहीं है बल्कि बहुत टाइम से ही है। पहले के टाइम पे कुछ लोगों के पास ही ज़मीन होती थी और वो लोगों को अपने यहाँ काम पे रखते थे और उनको मजदूरी देते थे। institutional रिफॉर्म में सबसे फेमस जो मूवमेंट था वो था bhoodan मूवमेंट। तो उस टाइम विनोबा भावे जो कि गांधी जी को बहुत मानते थे और उनको गांधी जी का ग्राम स्वराज का जो एजेंडा था वो बहुत ही अच्छा लगा। ग्राम स्वराज में ये था कि जो गांव है वो आत्मनिर्भर हो। तो विनोबा भावे जी गांधी जी के आइडियाज अलग-अलग जगह स्प्रेड कर रहे थे। तो एक बार वो आंध्र प्रदेश के टाउन पोचमपल्ली में आए तो उन, उनके पास कुछ फार्मर्स हैं, उनके पास कोई लैंड नहीं था। उन्होंने विनोबा भावे जी से बोला कि उनको लैंड चाहिए ताकि वो अपनी आर्थिक हालत सुधार पाए। अब विनोबा भावे जी इस, इसका क्या ही कर सकते थे। तो उन्होंने बोला कि किसानों को ये बात गवर्नमेंट से बतानी चाहिए कि गवर्नमेंट किसी तरह उन सबकी सहायता कर सके। उन्हीं के बीच में से श्री रामचंद्र रेड्डी खड़े हुए और उन्होंने बोला कि वो अपना 80 एकड़ लैंड 80 लैंडलेस फार्मर्स को देंगे। ये शुरुआत हुई bhoodan मूवमेंट की, यानी भूमि का दान। फिर रेड्डी जी अलग-अलग जगह जाते थे और जिनके पास ज़्यादा लैंड था उनसे बोलते थे कि अपना लैंड बाकियों के साथ बांटें। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो लोग थे खुद से ही ये जो इंस्टीट्यूशन था इसको चेंज कर रहे थे और बराबरी से लैंड बांटने के लिए रेडी थे। तो ये जो एक तरह की क्रांति है इसको ब्लडलेस रिवोल्यूशन कहते हैं। कहीं कहीं पे जो जमींदार थे, यानी वो लोग जिनके पास कई सारे गांव थे, उन्होंने गांव दान कर दिए लोगों को। तो ये हुआ gramdan. ये तो बहुत कम लोगों ने किया कि अपना लैंड उन्होंने दूसरों के साथ शेयर किया। इसलिए गवर्नमेंट ने भी स्टेप्स लिए ताकि लोगों में इक्वालिटी आए। तो जो हमारा सबसे पहला 5 ईयर प्लान बना था उसमें लैंड रिफॉर्म पर जोर दिया गया। तो उसके लिए गवर्नमेंट ने ये चीजें करी, कंसोलिडेशन ऑफ लैंड। तो जैसा हमने देखा कि राइट ऑफ इनहेरिटेंस की वजह से लैंड का साइज छोटा होता रहता है, और ऐसा भी तो होता है कोई भी इंसान एक ही जगह तो अपना लैंड लेता नहीं है, वो, वो बहुत सारी जगह पे लैंड लेता है, तो हर जगह पे बंटवारा होगा। तो क्या होता है कि प्लॉट छोटे हो रहे हैं प्लस वो अलग-अलग जगह पे भी सिचुएटेड है। ऐसे में क्या करते हैं, अगर यही जो छोटे-छोटे प्लॉट हैं ये साथ में होते हैं तब भी थोड़ा बेटर agriculture हो सकता था। तो इसको चकबंदी कहते हैं, यानी कि जो भी ये प्लॉट अलग-अलग बिखरे हुए हैं इनको एक जगह लाए जाते हैं। कोऑपरेटिव farming, इसमें क्या होता है कि फार्मर्स आपस में मिलके crops उगाते हैं और फायदा लेते हैं कोऑपरेटिव farming का। अबॉलिशन ऑफ जमींदारी, यानी कि जमींदारी खत्म कर दी गई और बहुत से लैंडलेस लोगों को इसकी वजह से लैंड मिला। तो 1960s 70s में technological रिफॉर्म हुए और green revolution की शुरुआत हुई, और green revolution की पैकेज technology की वजह से हमारे देश में व्हीट और राइस जम के उगने लगा और फिर व्हाइट रेवोल्यूशन भी हुआ, जिसकी वजह से कंट्री में मिल्क का प्रोडक्शन भी बढ़ा। बट इन सब चीज का फायदा कुछ ही एरियाज में था। तो ये फायदा औरों तक पहुंचाने के लिए 1980s, 1990s में कॉम्प्रिहेंसिव लैंड डेवलपमेंट प्रोग्राम आया, जिसमें कि टेक्नोलॉजिकल और institutional दोनों ही तरह के रिफॉर्म्स थे, जैसे provision for crop insurance against drought, flood, cyclone, fire and disease. यानी अगर किसान अपनी क्रॉप का इंश्योरेंस करवाता है तो फसल को अगर इनमें से कोई भी नुकसान होता है तो उनको कॉम्पनसेशन मिलेगा, ऐसा नहीं होगा कि उनका पूरा पैसा डूब जाएगा। Establishment of regional rural bank, ये वो बैंक जो स्पेशली agriculture के लिए बनाए गए होते हैं और ये फार्मर्स को हेल्प करते हैं उनको क्रेडिट देने में बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर। और कोऑपरेटिव farming शुरू की गई। इसके अलावा किसानों के लिए और भी चीजें की गई, जैसे किसान क्रेडिट कार्ड बनवाए गए, जिसके अंदर ये था कि किसान के पास अगर पैसे नहीं है तो वो डायरेक्टली एटीएम जाके पैसे ले सकते हैं और उसको पूरे साल में कभी भी पे कर सकते हैं। साथ ही साथ इनको इसमें पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस स्कीम के अंदर कवर मिलता है, यानी अगर फार्मर की डेथ हो गई या अपाहिज हो गए तो उसका उनको पैसा मिलेगा। और फार्मर की हेल्प करने के लिए उनको मौसम की जानकारी दी जाती है ताकि वो मौसम के हिसाब से अपनी फसल की तैयारी करें। इसके अलावा टीवी और रेडियो की हेल्प से किसानों को जागरूक किया जाता है और गवर्नमेंट किसानों को बिचौलियों से भी बचाती है। Contribution of agriculture to the national economy, employment and output. तो जैसा कि हमने sectors of Indian economy chapter में पढ़ा था कि india में बहुत सारे लोग agriculture करते हैं, बट agriculture का कंट्रीब्यूशन जीडीपी में कम होता जा रहा है। तो इतने सारे लोग जो agriculture पे डिपेंडेंट हैं उनके लिए ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और ये भी है कि हमारे यहाँ agriculture में प्रोडक्टिविटी काफी कम है, उसके लिए गवर्नमेंट ने ये सारे काम किए हैं। Impact of globalisation on agriculture. Globalisation होता है जब कंट्रीज आपस में चीज़ें खरीदती हैं, बेचती हैं, लोग एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाते हैं, काम करते हैं। तो ग्लोबलाइजेशन अभी से नहीं बल्कि बहुत पहले से हो रहा है। इनफैक्ट जो ब्रिटेन ने हमारे ऊपर रूल किया था, ये हमारे यहाँ जब आए थे ये ट्रेडर्स बन के आए थे हमारे यहाँ से सामान खरीदने के लिए। यूरोपियन कंट्रीज को हमारे यहाँ की स्पाइसेस चाहिए थी तो वो हमारे यहाँ लोगों को एनकरेज करते थे ज़्यादा से ज़्यादा स्पाइसेस उगाने के लिए। अभी भी बहुत सारी स्पाइसेस india एक्सपोर्ट करता है दूसरी कंट्रीज को। स्पाइसेस के साथ साथ india का कॉटन भी बहुत फेमस था और हमारे यहाँ से कॉटन एक्सपोर्ट होके इंग्लैंड जाता था, जिसकी वजह से मैनचेस्टर और लिवरपूल में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी वो ग्रो होने लगी। और ब्रिटिश को india की इंडिगो भी एक्सपोर्ट करनी होती थी। इंडिगो होती थी कपड़ों को डाई करने के लिए और इससे काफी अच्छा कलर आता था। तो इंडिगो उगाने के लिए ब्रिटिश ने किसानों से बोला कि वो अपने खेत में इंडिगो उगाएं, बट इंडिगो के लिए फार्मर को फर्टाइल सॉइल चाहिए होता है और ना चाहते हुए भी उनको अपने ही फार्म में इंडिगो उगाना पड़ता था। और उगाने के बाद अंग्रेज बहुत ही सस्ते दाम में उनसे इंडिगो खरीद लेते थे। तो इसलिए फार्मर्स ने प्रोटेस्ट किया, जिसमें गांधी जी ने भी उन फार्मर्स का साथ दिया। इसको चंपारण आंदोलन भी बोलते हैं। तो ये तो बात रही इंडिपेंडेंस की पहले की। इंडिपेंडेंस के बाद बहुत सालों तक india ने बाहर की कंट्री से ट्रेड बहुत ही कम किया, बट नाइनटीन नाइन्टीज़ में जो रिफॉर्म हुए और हमने वापस से इंटरनेशनल ट्रेड करना शुरू किया और हमारी इकोनॉमी बाहर की कंट्रीज के लिए ओपन की, तब से हमारे यहाँ हमें अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स दिखते हैं, अलग-अलग कंपनीज हमें दिखती हैं मार्केट में, अलग-अलग तरह के वेजिटेबल्स और फ्रूट्स भी हमें दिखते हैं, क्योंकि अब हम दूसरी कंट्रीज को अपने यहाँ के एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स बेचते हैं और दूसरी कंट्रीज से खरीदते हैं। बट इन सब के बीच india के फार्मर के लिए बहुत प्रॉब्लम शुरू हो गई है, क्योंकि भले ही india में rice, cotton, rubber, tea, coffee, jute and spices अच्छी क्वांटिटी में होता है और जो अच्छी क्वालिटी का भी होता है, पर india के फार्मर डेवलप्ड कंट्री के फार्मर से कम्पीट नहीं कर पाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि डेवलप्ड कंट्रीज के जो फार्मर्स हैं उनकी गवर्नमेंट उनको बहुत सारे बेनिफिट्स देती है, सब्सिडीज देती है और उनको प्रमोट करती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करे चीज़ें, वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बनाएं और दूसरी कंट्रीज में एक्सपोर्ट करें। On the other hand India में फार्मर्स बहुत ज़्यादा हैं और गवर्नमेंट इनको इतने अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाती, जिसकी वजह से इंटरनेशनल ट्रेड में हमारे फार्मर को दूसरे फार्मर से कम्पीट करने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल आती है। जब green revolution की शुरुआत हुई थी तो फार्मर के लिए ये बहुत ही प्रॉमिसिंग था क्योंकि इससे प्रोडक्शन बढ़ा था, बट अब इतने सालों बाद हमें green revolution के जो नेगेटिव इफेक्ट्स हुए हैं वो हमें समझ में आ रहे हैं, जैसे कि केमिकल्स का ज़्यादा यूज़ करने की वजह से लैंड की प्रोडक्टिविटी कम हो गई है, ज़्यादा ग्राउंड वाटर का यूज़ इरिगेशन के लिए करने की वजह से एक्विफर सूख गए हैं, और जो सीड्स होते हैं ये कई तरह के होते हैं। कोई भी सीड ले लो, जैसे राइस ले लो, राइस की बहुत सारी वैरायटी मिलती है, बट जो फार्मर्स हैं वो मोस्टली कुछ ही वैरायटी का यूज ज्यादा करते हैं, तो बाकी वैरायटी का सीड नहीं यूज करने की वजह से ये सब जो सीड की वैरायटी है ये सब खत्म हो सकती हैं। तो हमारी बायोडाइवर्सिटी पे भी इसका काफी बुरा असर हुआ है। इसलिए आजकल ऑर्गेनिक farming बहुत पॉपुलर हो रहा है, जिसमें फैक्ट्री में बने हुए केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स का यूज नहीं किया जाता है, तो इससे एनवायरनमेंट पे बुरा असर भी नहीं पड़ता है। तो फार्मर को अलग-अलग तरह की चीजें उगानी चाहिए, ना केवल राइस और वीट बल्कि पल्सेस या मिलेट्स भी ज्यादा ग्रो करनी चाहिए। इससे ना केवल उनकी इनकम बढ़ेगी बल्कि एनवायरनमेंट पे भी बुरा असर नहीं पड़ेगा। और ऐसी क्रॉप उगानी चाहिए जिसमें पानी कम लगे, जैसे कि fruits, medicinal herbs, flowers, vegetables, biodiesel crops जैसे जट्रोफा और जोजोबा, इन सब में बहुत ही कम पानी लगता है और राइस और शुगर में बहुत ज़्यादा पानी लगता है। इन सबको उन्हीं एरियाज में उगाना चाहिए जहाँ पे पानी ज़्यादा होता है। और वैसे भी india में इतना अलग-अलग तरह का क्लाइमेट होता है, तो बेटर है ऐसी खेती करें जो हमारे मौसम के हिसाब से हो। सो या it's the end of the video and, uh, ये जो आप गार्डन देख रहे हो ना, ये मेरे मामा का गार्डन है और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। सो आई थॉट इसको दिखाऊं आप लोगों को भी। तो अगर आपको ये वीडियो और मामा का गार्डन दोनों ही अच्छा लगा, so like the video and I hope आपको ये chapter समझ में आया हो। All the very best for your exam and take care. Bye.